आप बहुत कंफ्यूज होते होंगे कि ये cash book और bank reconciliation statement को प्रोफेशनली किस तरह से बनाना है। कहीं ना कहीं पे कंफ्यूजन आ ही जाती है। तो ये जो tutorial मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, अगर आप इसे कम्प्लीटली देख लेते हैं, साथ प्रैक्टिस कर लेते हैं, सारे पॉइंट्स को समझ लेते हैं, तो मैं आपको गारंटी करता हूँ कि आज के बाद आपको cash book and bank reconciliation में कहीं पे प्रॉब्लम नहीं होने वाली। और मैं आपसे चाहूँगा कि आप ये tutorial कम्प्लीटली देखें और अपना फीडबैक मुझे कमेंट्स में दें कि आपको क्या क्लियर सारी अंडरस्टैंडिंग हो गई है या अभी भी कंफ्यूजन बाकी है। Let's start. Bank reconciliation statement की तरफ मूव करने से पहले कुछ कॉन्सेप्ट्स या टर्मिनोलॉजीज़ का हमें पता होना चाहिए एंड then हम आगे बहुत बेहतर तरीके से बढ़ सकते हैं। जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप इस tutorial को बड़ा ध्यान से देखते हैं, साथ प्रैक्टिस करते हैं, तो इस tutorial के बाद आपको कहीं bank reconciliation statement में प्रॉब्लम नहीं आएगी। राइट वर्किंग्स भी हम इसमें करेंगे, कॉन्सेप्ट्स को लेके प्रैक्टिकल भी सीखेंगे। आ, सबसे पहले अगर हम ये देखें कि ये प्रोसेस इनिशिएट कहाँ से होता है, ये आप सबको पता होना चाहिए कि कंपनी या फर्म आप कह लें बिजनेस cash book maintain करता है जिसमें सभी ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड होता है, रिसीट्स का, पेमेंट्स का, एक्सपेंसेस का, सभी रिकॉर्ड उसमें मेंटेन हो रहा होता है डेबिट डेबिट क्रेडिट को लेके, या आप इसे कह सकते हैं कि ये कैश मूवमेंट भी उसमें हो रही होती है। ठीक है, आप एग्जांपल लें कि आपको किसी कस्टमर की तरफ से फ़ंड रिसीव हुए एक लाख रुपया, आपने अपनी cash book में डेबिट कर दिया कि एक लाख हमें रिसीव हो गया, और आप बंदा भेज दें बैंक में कि भाई ये हमारे बैंक में डिपॉजिट करवा के आओ, तो बैंक क्या करता है कि आपके अकाउंट को क्रेडिट कर देता है। अभी यहाँ पे बैंक आपके अकाउंट को क्यों क्रेडिट कर रहा है? क्योंकि ये एक बैंक की लायबिलिटी है। आपकी एडवाइस पे जब वो आपके अकाउंट से पेमेंट करेगा या आ, कोई भी अमाउंट डिडक्ट करेगा या आप विड्रॉ करवाएंगे तो उसकी लायबिलिटी बढ़ेगी। उसी तरह से आपका जो यहाँ पे आ, आ, cash book का जो पेमेंट साइड होगी या क्रेडिट साइड होगी वो भी उसी तरह से बढ़ेगी। क्लियर हो गया ये पॉइंट? अभी आप पूरा महीना cash book maintain करते रहे, रिसीट्स पेमेंट्स करते रहे, उसके बाद जब महीना ख़त्म हुआ तो बैलेंस कैरी डाउन जो कैश बैंक cash book का है वो बराबर होना चाहिए bank statement के कैरी डाउन से। ठीक है, लेकिन usually most of the cases में ये नहीं बराबर होता, इक्वल नहीं होता। यही वजह बनती है कि हमें bank reconciliation statement की तरफ मूव करना पड़ता है। और ये वो स्टेटमेंट है जो शो करती है डिफरेंसेस की किन वजूहात की वजह से, किन रीजंस की वजह से ये डिफरेंस अराइज हो रहा है। तो सबसे पहले हम फॉर्मेट्स को डिस्कस कर लेते हैं और रिलेशनशिप देख लेते हैं कि bank statement का और cash book का रिलेशनशिप किस तरह से होता है। देखें, ये cash book का एक फॉर्मेट आ रहा है, ओपनिंग बैलेंस हमेशा cash book का होगा, अगर नहीं है तो ठीक है, अगर ओपनिंग बैलेंस है तो वो bank statement के ओपनिंग बैलेंस से मैच करेगा, क्योंकि यहाँ से पहले पहले हमारा सब कुछ रिकॉन्साइल है। अभी आपने एंट्रीज करना शुरू की, आपको चेक मिला किसी क्लाइंट की तरफ से, आपने एंट्री कर ली, जिस तरह से रिसीट्स होती गई आप यहाँ पे एंट्री करते गए, और जिस तरह से पेमेंट्स होती गई, ये देखें ये डेबिट साइड है ना, ये आपकी रिसीट्स होती गई। ऑन the other hand जब आप पेमेंट करते गए, आपके एक्सपेंसेस आते गए, तो आपने यहाँ पे एंट्रीज की और ये आप cash book को क्रेडिट करते गए। एट the end आपने बैलेंस कैरी डाउन निकाल लिया, जहाँ पे डिफरेंस डिफरेंस बचता है। इंपॉर्टेंट क्या है, अभी bank statement को सबसे पहले समझे। ये जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि ओपनिंग बैलेंस bank statement का और cash book का सेम होगा। आगे ये आगे मूवमेंट चल रही है, और मूवमेंट को समझने के लिए मैं F2 press करता हूँ कि जिसमें सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस, उसमें उसमें से क्या हो रहा है कि लेस हो रहा है डेबिट एंड प्लस हो रहा है क्रेडिट। समझते हैं कि ये क्यों प्लस और माइनस हो रहा है। सबसे पहले क्लोजिंग की बात करें तो यहाँ पे 155,700 है, जिसको हमने लिंक किया किसके साथ, cash book के इस क्लोजिंग के साथ। ये देखें 179,300 के साथ, और हमने देखा कि यहाँ पे 23,600 का डिफरेंस आ रहा है जो कि नहीं आना चाहिए। अभी आ गया है तो हमें bank reconciliation statement बनाना है, ठीक है, it's all right. अभी रिलेशनशिप किस तरह से समझेंगे, ये हमारी cash book है, ये हमने एक्सपेंस किया जी चौबीस तीन सौ का इलेक्ट्रिसिटी का बिल आया जो कि हमने seventy eight sixty four cheque number के थ्रू पे कर दिया। अभी इसको हम bank statement में देखते हैं, और ये माइंड में रखिएगा कि ये अमाउंट आपकी cash book में क्रेडिट हो रही है। bank statement में आते हैं तो यहाँ पे आप बैंक आपका अकाउंट क्या कर रहा है, डेबिट कर रहा है। क्या मतलब हो गया, आपके अकाउंट में से पैसे कट रहे हैं, तो इसीलिए बैंक आपका अकाउंट डेबिट कर रहा है। जो अमाउंट आपकी cash book में क्रेडिट होगी वो bank statement में आप डेबिट साइड पे देखेंगे। On the other hand cash book की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो अमाउंट आप, आप डेबिट कर रहे हो, जो आपकी सेल्स हो रही हैं, रिसीट्स हो रही हैं, ठीक है। अभी फॉर एग्जांपल इसी को हम देख लेते हैं ट्वेंटी वन टू हंड्रेड को, और इसको bank statement में देखते हैं कि ये कहाँ पे आ रहा है। ये आ रहा है हमारे पास, तो ये seventy nine eighty one cheque number है, ठीक है। तो ये हमारे पास बैंक क्रेडिट कर रहा है। पता चल गया आपको, क्रेडिट जब भी हम देख रहे होंगे bank statement, इसका मतलब क्या है, हमें रिसीट हो रही है, हमारा बैंक अकाउंट बढ़ रहा है। और जब डेबिट होगा तो इसका मतलब हमारा अकाउंट कम हो रहा है। इन दोनों का रिलेशनशिप मैं उम्मीद करता हूँ कि क्लियर हो गया हुआ है। अभी इन दोनों में डिफरेंस अराइज हो गया है, किस तरह से हम इसको रिकॉन्साइल कर सकते हैं, हमें पहले फैक्टर्स का पता होना चाहिए। फॉर्मेट में बात करते हैं, सबसे पहले डिटेल्स में आके कॉन्सेप्ट्स की बात कर लेते हैं कि ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से cash book और bank statement के जो बैलेंसेज हैं, जो छब्बीस तीन सौ का हमारा डिफरेंस निकला, कौन से रीजंस हो सकती हैं।
दो तरीका हो सकते हैं, या तो bank statement में कुछ इश्यूज होंगे या cash book में होंगे। अच्छा, नंबर ए में कुछ पॉइंट्स इस तरह के हैं कि ऐसी आइटम जो कि हमारी cash book में तो अपीयर हो रही हैं बट bank statement में रिफ्लेक्ट नहीं कर रही, कौन सी हो सकती हैं जी? अनप्रेजेंटेड चेक्स। इसको समझते हैं एक एग्जांपल के साथ। Cash book में आते हैं, ये मिस्टर यासीन को हमने पेमेंट की 7865 की, ये तीस सात सौ की पेमेंट बनती है। हमने चेक दे दिया, मिस्टर यासीन साहब ने वो बैंक में जमा ही नहीं कराया। हमने तो आपके पास अपने पास एंट्री कर ली है ना, लेकिन बैंक में चाहे बैंक वालों ने हमारे बैंक से पैसे नहीं काटे अकाउंट से, या मिस्टर यासीन ने चेक नहीं जमा करवाया, दोनों सूरत हाल में ये अनप्रेजेंटेड वाली कैटेगरी में फॉल करता है। ठीक है। अनक्रेडिटेड डिपॉजिट्स और चेक्स, इसको समझते हैं जी, cash book में आते हैं। ये मिस्टर कुमैल हैं, इनसे हमें तेरह चार सौ रिसीव हुआ तीस जून को चार बज के तीस मिनट पे। पाँच बजे हमें ऑफ होना था, हमने एंट्री अपने पास कर ली, चेक बैंक को ही नहीं भिजवाया, ठीक है, या चेक हमने भिजवा दिया और बैंक ने अभी तक हमें क्रेडिट ही नहीं किया। क्लियर हो गया पॉइंट? एग्जाम्पल के साथ साथ हम रिलेट कर रहे हैं इसको और ये हमने प्रैक्टिकली देखना है। अच्छा, बी पॉइंट ये है, ऐसी एरर्स या ट्रांजैक्शंस जिनकी वजह से हमारा बैंक बैलेंस इंक्रीज़ हो जाए, कौन सी वजूहात हो सकती हैं? ऑटोमेटिक डिपॉजिट, हमारा कस्टमर है उसने हमें बताया ही नहीं, डायरेक्ट ऑनलाइन पैसे करवा दिए हमारे अकाउंट में, क्या मतलब हो गया कि ऑटोमेटिक जो है ना वो डिपॉजिट हो गया हमारा। अभी इंटरेस्ट अर्नड, हमारा कोई सेविंग अकाउंट है, उसमें कोई पैसे हमने रखवाए हुए हैं, हमें महीने बाद या क्वार्टरली उसमें पैसे आते हैं, तो बैंक ने हमारा अकाउंट हमें बताए बगैर क्रेडिट कर दिया। देखें ना, ये bank statement में आए, हमें बैंक ने नहीं बताया और ये सत्ताईस नौ सौ क्रेडिट कर दिया, क्या मतलब हमारा बैलेंस बढ़ गया ना, ठीक है। तो ये भी वजूहात हो सकती है, लेकिन बैंक के पास आ गया है लेकिन हमारे पास नहीं आया, तो इसका मतलब है डिफरेंस है। ओवर स्टेटमेंट, आपने बीस हज़ार भेजे हैं अपने ऑफिस बॉय को दिए कि भाई बीस हज़ार जाओ हमारे बैंक में जमा करवा के आओ, बैंक वाले ने बीस हज़ार लिया है और एंट्री कर दिया दो लाख की, ओवर स्टेटमेंट कर दिया। अभी इन्हीं के अगेंस्ट चीज़ों को देखते हैं कि ऐसे भी चीज़ें हो सकती हैं जिनकी वजह से हमारा account, bank account, bank balance कम होता है। ऑटोमेटिक विदड्रॉल, हमने बैंक को एडवाइस की हुई है कि भाई इस ट्रस्ट को आपने मंथली पाँच हज़ार दे देने हैं डायरेक्ट, हमें नहीं बताने की ज़रूरत। तो हमें बैंक नहीं बताता, ऑटोमेटिक विदड्रॉ कर लेता है, क्या हो जाएगा इससे? ऑब्वियसली हमारा आ, मतलब इससे बैलेंस कम हो रहा है, तो ये भी एक वजह हो सकती है। Deposits in transit, deposit in transit उसी तरह से है जिस तरह मैंने आपको पहले बताया ना, ये वाला अनक्रेडिटेड डिपॉजिट्स एंड चेक्स में ऑलमोस्ट वही ये कैटेगरी में बनती है कि हमने पैसे दिए।
ठीक है, और जनाब वो अभी रास्ते में है, बात ख़त्म हो गई। या बैंक वालों ने अभी तक हमारे अकाउंट में you know क्या किया कि वो अकाउंट फॉर ही नहीं की है, लेकिन हमने अकाउंट फॉर कर लिए हमें। बैंक चार्जेस सबसे बड़ी एग्जांपल है। आप जब भी देखते होंगे ना bank reconciliation statement में, तो उसमें 90% से ज़्यादा केसेस में बैंक सर्विसेज चार्जेस ज़रूर होंगे। विदड्रॉल्स आपने करवा लिए, ऑनलाइन आपने पेमेंट्स की, तो ये प्रॉब्लम्स आती हैं। इसी तरह जिस तरह ओवर स्टेटमेंट हो गई, अंडर स्टेटमेंट भी उसी तरह से हो सकती है। आपने दो लाख दिया, उसने बीस हज़ार की एंट्री कर ली, है नो। अभी cash book में कौन से मसाइल हो सकते हैं, देखें पेमेंट्स वाली साइड है ना हमारी क्रेडिट साइड, जो cash book की क्रेडिट साइड है, हम उसको कोई भी अमाउंट है, फॉर एग्जांपल ये cash book है, हमने यहाँ पे लिखना था तेरह सौ सत्रह सौ, हमने लिख दिया सत्रह हज़ार, आ गया डिफरेंस, ठीक है। इसी तरह से अगर हम आ, ये देखें कि हमारी जो डिपॉजिट वाली साइड है या रिसीट वाली साइड, उसको अंडर स्टेट कर दें या ओवर स्टेट कर दें, एंड then यहाँ पे आ जाती है जी डिपॉजिट्स एंड पेमेंट्स, इनको हम मिसपोस्ट कर दें। हमें रिसीट्स हुई हैं, देखिए ज़रा, हमने हमें ये नाइन्टी एट हंड्रेड रिसीट हुआ है, हमने यहाँ पे लिख दिया, कैसा बड़ा ब्लंडर मारा ना, ये भी वजह हो सकती है। एंड हम अपना ये जो कैरी डाउन बैलेंस है ये वाला, इसको कम या ज़्यादा कर दें, लेकिन इसके चांसेस ऑलमोस्ट समझे कि नहीं होते, ना होने के बराबर होते हैं। चलें, ये वजूहात होती हैं जी जिसकी वजह से डिफरेंसेस अराइज होते हैं। अभी हम रिकॉन्सिलेशन की तरफ जाएंगे तो इसके स्टेप्स क्या हो सकते हैं। स्टेप्स को आपने ज़रा गौर से पढ़ना है, ये मैंने लिखे हुए हैं, इनको प्रैक्टिकली भी हम करेंगे, ज़रा गौर से समझिएगा। सबसे पहला काम हमारा ये होगा कि हमारा जो cash book वाला बैलेंस है वो अपडेटेड हो, ये वाला cash book का ये अपडेट किस तरह से होगा ये समझिएगा। ये इस तरह से होगा कि हम देखेंगे bank statement को कंपेयर करेंगे किसके साथ, ये cash book के साथ। देखेंगे कि ऐसी फिगर्स, ऐसी चीज़ें जो कि bank statement में आ रही हैं और यहाँ पे नहीं आ रही, तो उसको हम एडजस्ट करेंगे यहाँ पे, ठीक है। इसकी हम वर्किंग करेंगे, उसको वर्किंग वन का नाम दे देंगे। अभी करेंगे हम सारा काम। ये tutorial जो है ना, ये जनाब छोटा नहीं होने वाला, ठीक है। एक एक चीज़ को हमने बड़ा एक्सप्लेन करना है, अंडरस्टैंड करना है। हौसला रखिएगा, आपके सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे। जिस तरह मैंने आपको बताया कि ये फ़ाइल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, so nothing to be worried about. आप कॉन्सेप्ट लें, फिर प्रैक्टिस करें साथ साथ। आ, पहला स्टेप क्या होगा हमारा, cash book का जो बैलेंस है उसको अपडेट करना है। दूसरा स्टेप हमारा क्या होना है, वो हमने करना ये है कि जब हमने bank statement को पहला, ये वाला पहला स्टेप मैंने आपको बता दिया कि हमने पहले स्टेप में bank statement को करना है जी cash book के साथ कंपेयर। ये जो दूसरा और तीसरा स्टेप है ना, एक्चुअली ये एक ही है। इसमें हमने cash book को bank statement के साथ कंपेयर करना है।
समझिए, पहले स्टेप में हमने बैंक में ऐसी ट्रांजैक्शंस को देखा जो cash book में नहीं आ रही। दूसरे और तीसरे स्टेप में हमने देखेंगे कि ऐसी ट्रांजैक्शंस जो कि cash book में आ रही हैं लेकिन bank statement में नहीं आ रही, हमारे पास दोनों को पता होना चाहिए ना। एंड लास्ट स्टेज पे हम अपनी bank reconciliation statement बना लेंगे, जिसमें अनप्रेजेंटेड चेक्स आ जाएंगे, अनक्रेडिटेड आ जाएंगे, एरर्स आ जाएंगी और हमारे पास बैंक बैलेंस आ जाएगा। अभी हम जल्दी से फॉर्मेट की बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे अपडेटेड बैलेंस आएगा। अच्छा, यहाँ पे आप अगर cash book का बैलेंस लिखें और अपडेशन यहाँ पे भी कर सकते हैं। हम ऐसे ही करेंगे, यहाँ पे डायरेक्ट बैलेंस लिखेंगे और सारी जो रिकॉन्साइलिंग आइटम्स हैं उनको यहाँ पे लेके आएंगे। अच्छा, इसमें हम ऐड करेंगे अनप्रेजेंटेड चेक्स को, ठीक है। अनप्रेजेंटेड चेक्स को अपने cash book में ऐड करेंगे और ऐसी ट्रांजैक्शन जिनसे हमारा बैंक बैलेंस इंक्रीज़ हो रहा है और उसमें से लेस कर देंगे जो हमारे <clears throat> जो डिपॉजिट्स हैं या चेक्स हैं वो अनक्रेडिटेड हैं, अभी तक बैंक में क्रेडिट नहीं हुए, या वो ट्रांजैक्शंस एंड एरर्स जिसकी वजह से हमारा बैंक बैलेंस कम हो रहा है। ये पहले हम इन चीज़ों को स्टडी कर चुके हैं, इसीलिए मैं जल्दी से यहाँ पे गुजर रहा हूँ। अगर आपको पॉइंट क्लियर नहीं हुआ दोबारा रिवाइंड करें, समझे पॉइंट को, ठीक है जी। ये हमारा bank reconciliation का फॉर्मेट है जिसको हमने यूज़ करना है। सबसे पहले हमारा क्या स्टेप है कि हम यहाँ पे cash book का क्लोजिंग बैलेंस लेके आ जाएं, कैरी डाउन जो हम लेके आए हैं ये cash book पे आए और यहाँ से हमने लिंक लगा दिया ये, ठीक है। ये फॉर्मूलाज लगे हुए हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं कि ना बैंक बैलेंस भी लेके आ जाते हैं। बैंक का क्लोजिंग बैलेंस क्या बनता है, जो एक्चुअल में बनना चाहिए वो ये बनता है। अभी क्या डिफरेंस अराइज हो रहा है, this minus this, तेईस छः सौ का डिफरेंस है, इसको हम सॉर्ट आउट कर लेंगे। अच्छा, इसके लिए जिस तरह मैंने आपको पहला बताया हमारा स्टेप वन कंप्लीट हो गया है। अभी हम स्टेप टू अपनी वर्किंग की तरफ जा रहे हैं। वर्किंग होगी, इसको हम नाम देंगे डब्ल्यू डैश वन और इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये देखेंगे कि bank statement को कंपेयर करेंगे cash book के साथ, ठीक है। क्लियर हो गया। इसको हमने वर्किंग वन का नाम दिया। समझिएगा इसमें मैं क्या करने वाला हूँ। इसमें हम करेंगे सबसे पहले हम bank statement की डेबिट एंड क्रेडिट साइड को सेपरेट करेंगे, फिर हम ऐसा कोई फार्मूला लगाएंगे जिससे हमें पता चल रहा हो कि भाई, अच्छा फॉर एग्जांपल अगर हम फार्मूला नहीं लगाते तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ये करना पड़ेगा कि मैं इसको कॉपी करूँगा, समझिएगा, कंट्रोल सी डेबिट साइड को। bank statement की डेबिट साइड का मतलब क्या है, हमारी cash book की क्रेडिट साइड। देखें क्योंकि हमारे पैसे कट रहे हैं तो यहाँ पे हम अपनी कर रहे हैं उसको क्रेडिट कर रहे हैं, कंट्रोल भी। या तो हम इस तरह वन बाय वन करें, कंपेयर करें, अच्छा ठीक है जी यहाँ ये आ रहा है, इसको येलो हाईलाइट कर दें, इसको कर दें, यहाँ पे ये आ रहा है, यहाँ पे ये आ रहा है, ये कोई प्रोफेशनल तरीका नहीं है। तो हम एक ऐसी अप्रोच अपनाएंगे क्योंकि कंपनी के पास एक बैंक अकाउंट नहीं होता, दस दस बारह बारह बीस बीस तीस तीस बैंक अकाउंट होते हैं, तो हमें एक अप्रोप्रिएट तरीका यहाँ पे अपनाना पड़ेगा। सबसे पहले हम करने क्या वाले हैं, bank statement की डेबिट साइड को कंपेयर करेंगे cash book की क्रेडिट साइड के साथ इस स्टेप में, और bank statement की क्रेडिट साइड को cash book की डेबिट साइड के साथ कंपेयर करेंगे। सबसे पहले तो हमें, मुझे डेबिट और क्रेडिट यहाँ पे फाइंड आउट करना पड़ेगा, तो मैं क्या करता हूँ, इनको कॉपी कर लेता हूँ। ये details and particulars debit and credit को कंट्रोल सी किया, हम यहाँ पे वर्किंग में आए और यहाँ पे मैंने कंट्रोल we कर दिया, ऑल्ट एच ओ आई। थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेता हूँ। पॉइंट क्लियर हो गया, अंडरस्टैंडिंग हो गई, कोई मसला तो नहीं है। यहाँ पे अभी आप क्या करेंगे, टेबल ऐड कर देंगे, कंट्रोल टी, कंट्रोल टी, इसे टेबल ऐड हो जाता है। और ये पूछ रहा है कि क्या आपके हेडर्स हैं, बिल्कुल हैं हेडर्स, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे अभी स्पेसेस आ रही हैं। देखें मैं आपको बताऊं, मुझे स्पेसेस के अलावा डेटा चाहिए, डेबिट सेपरेट चाहिए, क्रेडिट सेपरेट चाहिए। मैं जल्दी जल्दी फार्मूला अप्लाई करता हूँ, आपने मेरे साथ चलना है, आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, ये देखें फ़िल्टर ऑटोमेटिकली लग जाते हैं आप जब कंट्रोल टी के थ्रू जाते हैं ना। यहाँ पे आप आएँ, ब्लैंक्स को अनटिक कर दें कि ब्लैंक्स के अलावा मुझे डेबिट में फ़िल्टर करके दे दो। इसने ये आपको ये क्या किया, ये रिज़ल्ट जनरेट करके दे दिया। अभी यहाँ पे कॉपी करें डेबिट वाली फिगर्स को, सभी को नीचे आएँ और यहाँ पे पेस्ट कर दें, कंट्रोल we कर दें, ऑल ऑल्ट ई एस वी कर दें। क्या कि वैल्यूज़ यहाँ पे पेस्ट कर, कंट्रोल जी करता हूँ मैं दोबारा, पेस्ट स्पेशल करते हैं कि फॉर्मेट कॉपी ना हो, सिर्फ वैल्यूज़ कॉपी हो जाए। कंट्रोल सी, नीचे आए, ऑल्ट ई एस वी, ठीक है, क्लियर हो गया जी। अच्छा, ये वाली कौन सी साइड है हमारी, बैंक की डेबिट साइड है, ठीक है, और ये हमारी डिटेल्स हैं, समझिएगा। अच्छा, पहले हमने डेबिट फाइंड आउट कर लिया, अभी क्रेडिट करना है। उससे उसको करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये वाला जो हमने पहले फ़िल्टर लगाया था उसको उसी हालत में लेके आएंगे और अभी क्रेडिट वाली साइड पे फ़िल्टर लगाएंगे और उसमें ब्लैंक्स को रिमूव करेंगे, रोके करेंगे। ये मैंने सामने क्यों नहीं लिखा, अगर सामने लिखूंगा तो रिज़ल्ट सही नहीं आएगा, तो मुझे नीचे लिखना पड़ेगा, अभी बाद में कट करके सामने लेके आ जाएंगे। यहाँ पे कर लें जी आप कंट्रोल, क्या कहते हैं जी, कंट्रोल, इसको कंट्रोल सी कर लें और इसी के अगेंस्ट तीन चार आप कॉलम छोड़ दें क्योंकि आगे हमने वर्किंग भी करना है। और यहाँ पे आप पेस्ट स्पेशल कर दें, alt E S V and values, ये कंट्रोल एक्स एक नीचे कर दें भी, ऑल्ट एच ओ आई, ठीक है जी। और सेम वाला ये वाला कॉपी करें, यहाँ पे लेके आ जाएं, बट ये वाली जो हमारी है ना, ये वाला यहाँ से कट करें क्योंकि ये क्रेडिट साइड है ना, इसको यहाँ पे लेके आ जाएं और ये हमारी क्रेडिट साइड है जी बैंक की, ये डेबिट साइड, ये क्रेडिट साइड हमारे पास आ गए। अगली बात समझिएगा, आप जब भी bank statement देखेंगे या cash book देखेंगे ना, वहाँ पे कोई invoice number, cheque number, cheque number आप ज़रूर देख रहे होंगे ना। कुछ चीज़ें होंगी जो कि चेक नंबर के बगैर होंगी या जिनके पास इनवॉइस नंबर नहीं लिखा होगा, बाकी के साथ होगा। तो हम यहाँ पे ना एक वी लुकअप का फार्मूला लगाएंगे, ठीक है। वी लुकअप का फार्मूले के लिए हमें यहाँ पे आ, देखना पड़ेगा कि चेक नंबर कौन सा आ रहा है। यहाँ पे है triple zero seven eight six four और हमारा cash book में कहाँ पे आ रहा है जी, डेबिट साइड को हमने किसके साथ कंपेयर करना है, क्रेडिट साइड के साथ। लेकिन यहाँ पे ट्रिपल ज़ीरो पहले नहीं है, एंड वाले फोर फिगर्स हैं। मतलब जो हमारा अकाउंटेंट है उसकी ये प्रैक्टिस है कि भाई चेक के एंड वाले फोर फिगर्स मैंने उठा लेने हैं, राइट। और bank statement में वो सारा चेक नंबर लिखते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें थोड़ी सी ऐसी वर्किंग बनाना पड़ेगी कि दोनों को हम थोड़ा सा सेम कर लें। तो यहाँ पे एक फ्लैश फिल का ऑप्शन होता है, उसको हम यूज़ करेंगे और चेक नंबर फाइंड आउट करेंगे। ये 2016 से प्लस ऑनवर्ड जो एक्सेल के फॉर्मेट्स हैं ना वर्जन्स, वहाँ पे ये फ़िल्टर आपको मिल जाएगा। सेवन एट सिक्स फोर आपने क्या करना है, ज़ीरो ज़ीरो को इग्नोर करें, सिर्फ आप सेवन एट सिक्स फोर करें। Then आप यहाँ पे लिखें जी सेवन एट सिक्स सिक्स एंटर। जब आपने दो लिख लेने हैं तो उसके बाद आपने कंट्रोल ई प्रेस कर देना है और ये इस तरह से आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू यहाँ से चेक नंबर के एंड वाले फोर फिगर्स उठा के दे देगा। जहाँ पे नहीं है वहाँ पे नहीं आएंगे। इंपॉर्टेंट बात, आपने मेक श्योर करना है कि ये वाला जहाँ पे आप ये पेस्ट कर रहे हैं ना, वहाँ पे फॉर्मेट जनरल हो। यहाँ पे होम में आएंगे और यहाँ पे जनरल फॉर्मेट हो। अगर नंबर फॉर्मेट होगा ना, फॉर एग्जांपल ये इस तरह फॉर्मेट होगा तो काम ख़राब हो जाएगा। कंट्रोल सी करें, सॉरी मैं इसको क्या करता हूँ, दोबारा से जनरल फॉर्मेट में लेके आ जाता हूँ, ठीक है। यहाँ से चेक नंबर आ गया। अभी यहाँ से ये जो डेबिट अमाउंट है bank statement की, क्योंकि ये bank statement की डेबिट सॉरी है ना हमारे पास, क्या साइड मैं अभी मिक्स कर गया हूँ, हाँ ये bank statement की हमारी जो डेबिट साइड है ना, इसको हमने किसके साथ कंपेयर करना है, credit side of cash book, ठीक है। तो यहाँ पे हम फार्मूला लगाएंगे कि हमारे पास इस चेक नंबर के अगेंस्ट cash book में से यहाँ से बैलेंस आ जाए। वी लुकअप का फार्मूला लगाएंगे, थोड़ा सा डिफरेंट फार्मूला होगा लेकिन समझिएगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें ना, मैं एस्केप करूँ और cash book में आए ना, तो यहाँ पे न्यूमेरिकल फिगर भी आ रही है और यहाँ पे टेक्स्ट भी आ रहा है। तो एक्सेल को सिर्फ न्यूमेरिक का पता चलता है, टेक्स्ट का नहीं पता चलता। तो इसके लिए हमें फार्मूला को थोड़ा अमेंड करना पड़ेगा। तो यहाँ मैं क्या करता हूँ, वी लुकअप का फार्मूले को थोड़ा सा अमेंड करता हूँ, थोड़ा सा जूम कर लूँ मैं, ठीक है।
Control okay is equal to V lookup. अच्छा, वी लुकअप की वैल्यू हम डायरेक्ट किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैंने आपको बताया कि जहाँ से फाइंड आउट करना है वहाँ पे क्या है, टेक्स्ट भी है और न्यूमेरिक फिगर भी है, तो क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको अमेंड करेंगे, शिफ्ट यहाँ पे double inverted commas, asterisk double inverted commas, and press करें, अभी आएँ और इस चेक नंबर को सिलेक्ट करें, then press and double inverted comma asterisk double inverted comma. इसका मतलब ये होता है कि भाई ये जो डी ट्वेंटी फोर मैंने आपको बता रहा हूँ ना, इसको आप फाइंड आउट करो और इसके इर्द गिर्द जो भी है ना आप उसको ना देखो, मुझे सिर्फ ये वैल्यू आपने देखनी है, बाकी को छोड़ दो। एंड then comma. अच्छा, आगे टेबल अरे पूछ रहा है, टेबल अरे में कहाँ से फाइंड आउट करना है, cash book के साथ हम कंपेयर कर रहे हैं, और कौन सी साइड के साथ, क्रेडिट साइड के साथ, जहाँ से ये पहली वैल्यू स्टार्ट हो रही है। मैं क्या कर रहा हूँ, इलेक्ट्रिसिटी से मैंने ये दूसरे डिटेल से किया, आगे दो कॉलम मैंने सिलेक्ट किए एंड नीचे तक बैलेंस कैरी डाउन से ऊपर ऊपर तक सिलेक्ट किया, प्रेस एफ फोर कि ये फिक्स हो जाए, नीचे मूव ना करे। Then press comma, column index number यहीं से हमने बताना है, कॉलम इंडेक्स नंबर वैल्यू हमने कहाँ से फाइंड आउट करनी है, अमाउंट यहाँ से, यहाँ से, ये वन है, ये टू है, हम टू प्रेस करेंगे, देन कॉमा और एग्जैक्ट मैच चाहिए, then zero and press enter. ये देखें जी, हमें इसने रिजल्ट जनरेट करके दे दिया और यही फॉर्मूला को नीचे ड्रैग कर दें और यहाँ से निकालें आप डिफरेंस कोई है या नहीं है, ठीक है। Is equal to this amount minus this amount, यहाँ पे डिफरेंस भी निकल सकता था, कंट्रोल डी। अच्छा, एक और बात समझिए, ये आप देखें कि यहाँ पे इसने अभी हमें, अगर मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट करूँ और कंट्रोल टी करूँ, ये हमें फॉर्मेट में जल्दी जल्दी दे दे। अभी हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे, बस अंडरस्टैंड कर रहे हैं। अच्छा देखिएगा कि यहाँ पे अगर मैं इसको बताऊँ ना कि जो ये जो क्रेडिट इन cash book है, सभी को अनसिलेक्ट कर दूँ और ये एन ए जहाँ पे आ रहा है, एन ए का मतलब क्या, ये तीन आइटम्स हैं जो कि समझिएगा, ये वो तीन आइटम्स हैं जो कि हमारी bank statement के डेबिट पे आ रही हैं लेकिन cash book पे नहीं आ रही। बाकी सब आ रही थी ना, सिर्फ ये नहीं आ रही थी। मैं क्या करूँगा, यहाँ से फ़िल्टर रिमूव करूँगा। इसी तरह से हमने अभी वो डेबिट वाला काम कर लेना है, कोई मसला ही नहीं है जनाब, ठीक है। यहाँ पे अभी हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले चेक नंबर फाइंड आउट करेंगे जिस तरह हमने यहाँ पे किया था, ठीक है। देन हम करेंगे जी, ये हमारी क्रेडिट साइड है ना बैंक की, तो हम इसको किसके साथ कंपेयर करेंगे, cash book की डेबिट साइड के साथ, डेबिट ऑफ cash book, और यहाँ पे आगे कोई डिफरेंस है या नहीं है।
ठीक है, यहाँ पे फ्लैश फिल वाला ऑप्शन यहाँ पे तो नहीं है, डिविडेंड इनकम वाला, चलिए यहाँ पे करें आप सेवन नाइन एट वन, आ गया जी सेवन नाइन एट टू, और कंट्रोल ई प्रेस करें। ये देखिए इसने फ्लैश फिल के साथ मदद से कर दिया। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, फॉर्मूला लगाएंगे is equal to V lookup. जल्दी से मैं लगाता हूँ tab, double inverted comma asterisk double inverted comma and ये लुकअप वैल्यू हमें चाहिए, and inverted comma asterisk double inverted comma then comma table array हम बताएंगे cash book में से, अभी डेबिट साइड से बताना है तो ये बता दो भाई यहाँ से बैलेंस ब्रॉड डाउन को तो ओपनिंग बैलेंस नहीं चाहिए हमें। एफ फोर प्रेस करें, बाकी को सिलेक्ट करके comma column index number two exact match के लिए ज़ीरो और प्रेस एंटर, इसको ड्रैग डाउन कर दें, ये हमारे पास रिजल्ट आ गया। पहला एन ए आ गया यहाँ पे, ठीक है जी। This minus this value error आएगा is equal to this minus this, ये इस तरह से हमारे पास, सॉरी ये डिफरेंस आ गया जी, ठीक है। अब इसको हम टेबल फॉर्मेट उसी तरह से दे देते हैं, कंट्रोल कंट्रोल टी, और ये हमारे पास ये, अच्छा देखें यहाँ से अभी हमने क्या किया है, अभी तक कंट्रोल माइनस, ये हमने यहाँ पे पहला स्टेप अपना कंप्लीट किया है। और पहले स्टेप में हमने क्या किया है कि bank statement में ऐसी जो जो चीज़ें आ रही थी जो cash book में नहीं आ रही उसको हमने फाइंड आउट कर लिया। पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका हुआ है। अभी हम क्या करते हैं कि पहले दूसरी वर्किंग भी कर लेते हैं और फिर हम एक बार ही अपना डेटा उधर लेके जाएंगे। हम यहाँ पे अभी दूसरी वर्किंग करने वाले हैं जिसको हमें शीट टू का नाम देते हैं, वर्किंग टू। और यहाँ पे हम ये कह रहे हैं जी, पहले हमने bank statement to cash book किया था, अभी हम cash book to bank statement करेंगे कि दोनों का डिफरेंस हमें पता चले। आ, अच्छा ये इससे हमें पता चला है ट्रांजैक्शंस के एरर्स, ठीक है। और यहाँ से हमें पता चलेगा जो अभी हम वर्किंग कर रहे हैं अनप्रेजेंटेड चेक्स कोई हैं, अनडिपॉजिटेड चेक्स कोई हैं, तो वहाँ से हमें पता चल जाएगा, ठीक है। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले cash book की डेबिट और क्रेडिट साइड लेके आएंगे। डेट की हमें ज़रूरत नहीं है, यहाँ तक आएँ और बैलेंस कैरी डाउन से पहले पहले तक कॉपी कर लें। वर्किंग टू में आते हैं, यहाँ पे आके कंट्रोल we कर दें, ऑल्ट एच ओ आई। अच्छा इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लूँ, थोड़ा सा ज़्यादा ही हो गया। अच्छा थोड़ा सा यहाँ पे कॉलम ऐड कर लेते हैं हम। अच्छा समझिएगा एक पॉइंट, वो पॉइंट ये है भाई भाई और बहनों दोनों ही सुन रहे होंगे। अच्छा, इस तरह से है कि यहाँ पे स्पेसेस नहीं आ रही, जो हमने यहाँ पे वर्किंग की थी ना, पहले हमें ये कंट्रोल टी यहाँ पे टेबल ऐड करना पड़ा था, अगर आपको याद हो ना, जब हम क्रेडिट की बात कर रहे थे। सिलेक्ट ऑल कर, चलो ये इसको रियल फॉर्म में, ये देखिए यहाँ पे स्पेसेस थी, लेकिन यहाँ पे स्पेसेस हैं ही नहीं जो अगली वर्किंग हम कर रहे हैं। तो हमें यहाँ पे वो काम करने की ज़रूरत ही नहीं है। डायरेक्ट हम यहाँ पे क्या करेंगे, फ्लैश फिल की मदद से क्या करेंगे, हम फॉर्मूला निकालेंगे सेवन नाइन एट वन। ये देखें, ये मसला हो गया ना, यहाँ पे क्या मसला हुआ भला, यहाँ पे यहाँ पे नंबर फॉर्मेट आ गया, तो हमें नंबर फॉर्मेट नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, जनरल फॉर्मेट, अदरवाइज़ हमारा फॉर्मूला काम नहीं करेगा। तो मैं क्या करता हूँ, इसको जनरल कर दें, अच्छा इसको स्केप कर दें, यार हो जा स्केप। अच्छा, इसको कॉपी करेंगे और नीचे जितने भी सेल हैं हमारे वहाँ पे ये वाला फॉर्मेट हम कॉपी करेंगे। पहला हमने क्या किया, इस सेल को कॉपी किया और यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया इन सेल्स को। देन हम, अ, इसकी शॉर्ट की होती है जी ऑल्ट ई एस, और यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं जिसमें से हमने फॉर्मेट्स ढूंढने हैं और एंटर कर देना है। ठीक है, दोबारा हम कॉपी करेंगे और यही काम यहाँ पे आके करेंगे, क्योंकि यहाँ पे भी हमें वैसे ही चाहिए। सिलेक्ट करें ऑल्ट ई एस, ये फॉर्मेट। ठीक है, अभी हमें यहाँ पे कोई मसला नहीं होगा। यहाँ पे क्या करता हूँ जी, seven nine eight two and control E press कर दिया, ये वी लुकअप लगाएं। ठीक है, लुकअप अरे के लिए वही फार्मूला है जी, डबल, ये अभी अभी तो आपको पता भी चल गया होगा इसका। ये हमारी वैल्यू आ गई, देन एंड ये comma table array, table array अभी हमें bank statements से चाहिए। दूसरी बात, ये हम cash book की डेबिट साइड देख रहे हैं, तो हमें वैल्यू कहाँ से चाहिए होगी, bank statement की क्रेडिट साइड से। तो हमें डेट की ज़रूरत नहीं है। हमने यहाँ पे ये डेबिट और क्रेडिट को सिलेक्ट किया, नीचे तक आए, एफ फोर किया कि ये फिक्स हो जाए, और क्रेडिट साइड के लिए चाहिए तो पहला कॉलम हमारा हमने ये सिलेक्ट किया था, दूसरा ये था कॉलम इंडेक्स, तीसरा है, तीसरे से वैल्यू चाहिए, थ्री लिखा, then comma zero and enter, drag कर दो जी। यहाँ पे कुछ डिफरेंस है, यहाँ पे डिफरेंस लेके आ जाओ, दिस माइनस दिस, ये हमारा डिफरेंस आ गया। जल्दी जल्दी से मैं कर रहा हूँ। ये हमारा है जी चेक नंबर, ये हमारा है जी क्रेडिट इन bank statement, ये हमारा है जी डिफरेंस। ठीक है, और ऑल्ट ठीक है, एक कॉलम को यहाँ से रिमूव कर लें, सही हो गया। यही काम हमने अभी यहाँ पे करना है। क्या करेंगे, सबसे पहले हम चेक नंबर फाइंड आउट करेंगे। ये मैं यहाँ पे ना हेडिंग कॉपी कर लूँ, यहाँ पे कंट्रोल सी कंट्रोल वी हो गया। चेक नंबर के लिए सेवन एट, पहले दो तीन हम लिखेंगे जो यहाँ पे आ रहे हैं, बाद में हमें कोई इशू नहीं होगा। Seven eight six five control E, ठीक है जी। यही फॉर्मूला कॉपी करें यहाँ पे, control C control V, sorry sorry sorry, ये हमारा था फॉर्मूला, ये लगा था फॉर्मूला, कंट्रोल वी हो गया। अच्छा यहाँ पे, अच्छा सब कुछ सेम है, बाकी सब कुछ सेम है, मतलब कि ये वैल्यू भी ठीक उठा रहा है, चेक नंबर यहाँ से उठा रहा है, लेकिन bank statement का डेबिट एंड क्रेडिट भी वही है, लेकिन कॉलम इंडेक्स हमारा थ्री थ्री नहीं है। हमने यहाँ पे क्योंकि ये हमारी cash book की क्रेडिट साइड है तो हमने क्या करना है, bank statement की डेबिट साइड को उठाना है, which is column index number two. Three को रिमूव किया, टू लिखा, प्रेस एंटर। देखें जी हमारे पास ये रिजल्ट इस तरह से आ गया। कंट्रोल डी करें, is equal to this amount minus this, ये हमारे पास इस तरह से डिफरेंस आ गया। क्लियर हो गया, कोई परेशानी? अमाउंट्स हमारे पास निकल आई हैं, अभी सिर्फ हमने क्या करना है, इनको पुट करना है। I hope के सब कुछ क्लियर है। अच्छा ये हमारी वर्किंग है, वर्किंग्स है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से हम वर्किंग्स निकालेंगे। हाँ ठीक है, इनके हमने ना वो नहीं किए, टेबल्स में नहीं लेके आए। सिलेक्ट किया, कंट्रोल टी, बिल्कुल हमारे इसकी हेडिंग्स हैं, ये आ गया। फिर then इसको सिलेक्ट किया, कंट्रोल टी, हेडिंग्स हैं, ओके। ये हमारे पास इस तरह से कुछ प्रेजेंटेशन बन गई, ठीक है। कंट्रोल माइनस, ये कॉलम माइनस कर दें, ठीक हो गया जी। अच्छा ये हमारी है जी डेबिट साइड बैंक की, सॉरी cash book की, ये हमारी क्रेडिट साइड। इसका भी, इस कॉलम का भी हमें ज़रूरत नहीं है, चलो अच्छा कोई नहीं मसला। अभी हम आते हैं जी अपने फॉर्मेट में। ये है हमारा bank reconciliation का फॉर्मेट। इसमें हमने अभी क्या करना था, दोबारा आएँ इस फॉर्मेट में, समझें। सबसे पहले हमें क्या चाहिए था, पहला स्टेप क्या था हमारा, cash book का बैलेंस अपडेट करना है। Cash book का बैलेंस तो हमने अपडेट नहीं किया, ऐसे अमाउंट लिखी और उसका बैलेंस अपडेट करने के लिए हमने वर्किंग की पहली ये कि जो जो आइटम्स bank statement में आ रही हैं और cash book में नहीं है पहले उनको लेके आओ। मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले सबसे पहले बात समझिएगा, मैं यहाँ पे यहाँ पे लगाता हूँ कि जो bank statement की हमारी डेबिट साइड पे आ रही हैं, जो हमारी bank statement की डेबिट साइड पे आ रही हैं और cash book, ये देखें credit side of cash book नहीं है, N A N A N A, इनको पहले मैं फ़िल्टर लगा लेता हूँ जनाब।
ये सभी को अनसिलेक्ट करें एक बार, ये अनसिलेक्ट एंड then यहाँ पे एन ए पे क्लिक करें, हमारे पास यहाँ पे तीन वैल्यूज़ बनती हैं। अच्छा, ये बैंक चार्जेस हैं हमारे, bank charges, bank charges, direct debits. अच्छा, ये अभी आपने बताना है ये कौन सी ट्रांजैक्शंस हैं जिनकी वजह से हमारा बैलेंस अप हो रहा है या डाउन हो रहा है। और यहाँ पे आए दोबारा बी एस फॉर्मेट में, यहाँ पे बैलेंस इंक्रीज़ होगा तो यहाँ पे आएगा, ऐड करेंगे, अगर डिक्रीज़ होगा तो हम लेस करेंगे, ठीक है। यहाँ पे अभी मुझे बताइए कि इनकी वजह से क्या हमारा बैंक अकाउंट कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है? कम हो रहा है। वन बाई वन यहाँ पे हम फिल्टर लगाएंगे, ठीक है जी, लिंक लगाएंगे यहाँ पे हम। लेस हो रहा है तो हम पहली दो आइटम्स को छोड़ देते हैं, is equal to working one में आते हैं, लिखें यहाँ पे बैंक चार्जेस के साथ लिंक लगाएं और यहाँ पे कंट्रोल are कर दें। कंट्रोल are से क्या होता है कि यही वाला जो है ना उसके सामने वाला फॉर्मूला वही लगा देता है, ठीक है। Is equal to यहाँ पे आए, क्योंकि हमारा बैंक बैलेंस कम हो रहा है ना, क्लियर है ना ये बात? अगर नहीं क्लियर तो दोबारा देखें वो वाला कंट्रोल are, दोबारा आए यहाँ पे वर्किंग वन में और यहाँ पे डायरेक्ट डेबिट जो हुआ है हमें बैंक ने बताया नहीं, डायरेक्ट डेबिट कर लिया, कंट्रोल are press कर दें। अच्छा, ये फार्मूला मैंने ऑलरेडी लगाया हुआ है सम का, और सम के पीछे माइनस भी लगाया हुआ है क्योंकि हमने ये अमाउंट लेस करनी है, ठीक है ना, क्लियर हो गया। अच्छा, इसके बाद वर्किंग वन में आते हैं, ये वाला हमारी तीनों वैल्यूज़ जो तीनों एरर्स थे अकाउंट फॉर हो गए, या अभी यहाँ पे फ़िल्टर हटा दें, सभी को सिलेक्ट करें दोबारा से, क्योंकि अभी हमने यहाँ पे जाना है। अभी यहाँ पे एक ही वैल्यू आ रही है तो यहाँ पे फ़िल्टर लगाने की ज़रूरत नहीं है। डिविडेंड इनकम में रिसीव हुई है, डिविडेंड इनकम से हमारा अकाउंट इंक्रीज़ हो रहा है तो हम उसको ऐड करेंगे। देखिए इस तरह से चीज़ें आसान होती हैं जनाब। यहाँ पे आ जाएं या यहाँ पे is equal to ये वर्किंग वन में यहाँ पे आ जाएं bank dividend income online transfer और कंट्रोल are कर दें, ठीक है जी, क्लियर हो गया। यहाँ पे अभी जो हमारी वर्किंग वन थी उसमें से जो जो ट्रांजैक्शंस थी जो bank statement में आ रही थी cash book में नहीं आ रही थी, वो हमने अकाउंट फॉर कर ली। अभी हम क्या करेंगे, अनप्रेजेंटेड चेक्स ऑन अनडिपॉजिटेड उनको हम देखेंगे। अभी ये आपने मुझे बताना है कि भाई ये जो अभी हमारी फॉर एग्जांपल ये जो क्रेडिट नहीं हो रहा है bank statement में, जो हमारी डेबिट साइड थी cash book की, ये हमने यहाँ पे डेबिट साइड cash book की कंपेयर की है ना bank statement की क्रेडिट साइड के साथ, तो ये क्या है ये बताएं ना आप। तो क्लियर सी बात ये है कि ये जो हमारे ये जो दो चेक्स आ रहे हैं ये हमारे अनडिपॉजिटेड चेक्स हैं ना, तो इनको हमने क्या करना है, फॉर्मेट में आए और फॉर्मेट क्या कहता है कि यहाँ देखें अनक्रेडिटेड डिपॉजिट्स, इनको हमने यहाँ पे आके लेस करना है। दोबारा आएंगे बी आर एस में और यहाँ से हम यहाँ पे लिंक लगा देंगे is equal to working to में आए और यहाँ पे आए, सबसे पहले ये लिखें और कंट्रोल are कर दें, ठीक है। और यहाँ पे इसी तरह से this one वर्किंग वन और यहाँ पे आप आएँ, सॉरी वर्किंग टू में आना था हमने, और यहाँ पे mister Kumail enter control R कर दें। क्लियर हो गया जी। अभी हम यहाँ पे आते हैं वर्किंग टू में, देखते हैं कि हमारा यहाँ पे दो हैं। यहाँ पे फ़िल्टर लगाना चाहें वो आपकी चॉइस है, अगर इस तरह भी करना चाहें तो आप कर सकते हैं। मिस्टर नासिर और मिस्टर वसीम, ये दो अनप्रेजेंटेड चेक्स हैं जो कि हमने चेक दे दिए, उन्होंने प्रेजेंट ही नहीं किए, ठीक है ना। ये क्लियर हो रहा पॉइंट। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, फिर लिंक लगा देंगे is equal to working two mister Nasir control R, sorry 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 control G control R, चलें इसका भी लिंक लगाना पड़ेगा। ओके, ये हमारी अमाउंट है जी seventy one is equal to, दोबारा वर्किंग टू में आते हैं मिस्टर वसीम, और यहाँ पे भी लिंक लगा दें। ये आ गया जी, यहाँ पे हम मिस्टर वसीम किधर हैं जी, इनकी अमाउंट ये है, एंटर। तो अभी आप देखें जी, इनका फॉर्मेट ज़रा ठीक करने, कंट्रोल वन बॉर्डर में आते हैं और यहाँ पे लिखें जी, ये वाली लाइन सेलेक्ट करें, आउटलाइन करें और ओके कर दें। अभी मुझे बताइए ये अमाउंट हमने ली थी। अच्छा, ये वाली जो वैल्यू है, मैं ज़रा इसको हाईलाइट भी कर दूँ, ऑल्ट एच एच, ये वाली जो हमारी वैल्यूज़ हैं, ये हमारी वैल्यूज़ क्या हैं भला? ये वो वैल्यूज़ हैं जो कि bank statement में आ रही थी लेकिन हमारी cash book में नहीं थी आ रही। अभी ये हमारे दो चेक क्या हैं, अन अनडिपॉजिटेड ये क्रेडिट्स हैं हमारे, ठीक है, अनक्रेडिटेड डिपॉजिट्स हैं, और ये वाले अनप्रेजेंटेड चेक्स हैं। देख लें जनाब, फार्मूले लगे हुए हैं, सम का फार्मूला अभी देखें, इस cash book में ये अमाउंट ऐड हो रही है, ये लेस हो रही तो ये आ रही है। अभी bank statement की अमाउंट यहाँ पे लेके आए थे, डिफरेंस हमारा ज़ीरो आ गया। क्या मतलब है कि हमारी यहाँ पे bank reconciliation डन। इसके बाद I don't think so कि यहाँ पे आपको कहीं पे भी प्रॉब्लम हो सकती है। हाँ, एक मैं आपको बता देता हूँ वो क्या है। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे एग्जांपल लगाएं कि हम हमने जो बैंक को चेक दिया ना ये cash book में, ये दिया जी सत्रह सत्रह सौ का। अभी एक स्टेप फर्दर हम बढ़ रहे हैं आगे, सत्रह सौ का चेक दिया, ठीक है, और बैंक ने जो एंट्री कर ली हमारे अकाउंट से, उसने डेबिट कर ली है, सत्रह सौ नहीं किए, उसने हमारे अकाउंट से सत्रह हज़ार कर लिए। जब सत्रह हज़ार किए तो हमारा जो क्लोजिंग बैलेंस है वो कितना हो गया बैंक का, one four zero one four zero four double zero, मतलब डिफरेंस कितना हो गया थर्टी एट नाइन हंड्रेड का। तो अभी इसको किस तरह से हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं, ठीक है, अब ये आपने बताना है इसको किस तरह से सॉर्ट आउट कर सकते हैं।
ये देखें, ये पंद्रह हज़ार तीन सौ का डिफरेंस आ गया, पंद्रह हज़ार तीन सौ का डिफरेंस आ गया। अभी यहाँ पे एन ए तो नहीं आ रहा, लेकिन हम डिफरेंस वाली फील्ड से देख सकते हैं कि यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है। इस डिफरेंस से देखिएगा, इस डिफरेंस से क्या हमारा अकाउंट बैलेंस कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है। इस डिफरेंस से हमारा अकाउंट बैलेंस कम हो रहा है क्योंकि उसने हमारा अकाउंट पंद्रह हज़ार तीन सौ से ज़्यादा डेबिट कर दिया। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या क्या करेंगे, bank statement में आएंगे, ये बी आर एस में आएंगे। ठीक है, यहाँ पे एक लाइन आइटम ऐड करें आप, रो, इसको लिंक लगाएं यहाँ से वर्किंग टू से, ये मिसेस फातिमा। ठीक है, यहाँ पे अगर इसका नोट, नोट देना चाहें नोट वन, और नीचे यहाँ पे लिखना चाहें कि ये भाई क्या था इसका भला, ओवर स्टेट कर दिया उसने, तो यहाँ पे क्या अमाउंट थी, is equal to minus is equal to working to में आए और इस डिफरेंस को उठा लें, एंटर कर दें। लेकिन यहाँ पे माइनस में नहीं फिगर आएगी, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, स्टार्ट में माइनस लगाना पड़ेगा। देखें देखें इस तरह से आप रिकॉन्सिलेशंस करेंगे। इंशाअल्लाह ताला मैं ये उम्मीद करता हूँ कि इस tutorial के बाद आपको किसी bank reconciliation statement में एक्सेल की वर्किंग हो, वैसे करनी हो, आपको कहीं पे प्रॉब्लम नहीं आएगी और आपके सारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर होंगे। इसके अलावा जो tutorials हैं वो भी आप देख सकते हैं, हमारी जो बाकी ट्रेनिंग्स हैं उसका भी आप पार्ट बन सकते हैं। I hope कि आपके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल रहा हो। ज़रूर आपने ये शेयर करना है। Thank you so much. हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते रहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।